सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the simplifier पर। आज था Jamia class 9th का एंट्रेंस एग्जाम। तो चलिए बात करते हैं कुछ एस्पिरेंट से थी कैसा पेपर आया था, इजी था या फिर टफ था। तो another candidate is with us, let's talk. आप बता दीजिए कि आप कहाँ से आई थी और सबसे पहले कि आपका पेपर कैसा गया, इजी था या फिर कैसा?
I am from Amroha and my paper is very best. It was very easy.
It was very easy.
Yes.
Which part is easy, like math, science, GK?
Maths and science.
Maths and science was easy.
Yes.
How you prepared for this exam? Do you attend any coaching or any guide?
I have both coaching and guide both.
Coaching and guide both. And where are you from?
I am from Amroha.
Amroha, UP.
Yes.
Okay. So एक और सवाल पूछना चाहेंगे कि जैसे कि आपसे भी हो सकता है सवाल कि आपने 9th के लिए जामिया जैसे इंस्टीट्यूट को क्यों चूज किया?
वो हम अलीगढ़ गए थे, अलीगढ़ में हमारा नंबर नहीं आया तो हम यहाँ आ गए।
अच्छा, अलीगढ़ का छूट गया।
जी जी।
अच्छा, तो बाकी बहुत सही है, पर मतलब होता है ना कि क्या इसमें अच्छा लगा आपको, क्या अच्छा लगता है जामिया के बारे में कि आप यहाँ एडमिशन अपनी बच्ची को दिलाना चाहते हैं?
तो यह है कि मुस्लिम माहौल है यहाँ पर, यह है, ये अच्छा लगा।
और पढ़ाई के बारे में क्या ख्याल है, पढ़ाई यहाँ सही होती है?
पढ़ाई तो अभी एडमिशन हुआ नहीं है, जब एडमिशन हो जाएगा तो सुना होगा कि अच्छी पढ़ाई है यहाँ पर।
फिर भी आपने सुना होगा कहीं ना कहीं।
ये है।
चलिए, एक और सवाल आपसे हम पूछना चाहेंगे कि मतलब 100 सवाल पूछे जाते हैं,
Yes. 100 questions.
100 question, तो आप कितना अटेम्प्ट करके आए उसमें से?
I attempt all the questions.
All question, negative marking नहीं थी?
No, there was not.
और
मेरा नाम जिशान ज़िया हुआ। मैं चंपारण ज़िले से, बिहार से, और मधु छपरा गाँव से।
अच्छा, कौन गांव,
मधु छपरा,
जिला कौन सा था?
चंपारण।
चंपारण में पूर्वी पश्चिमी दोनों हैं, पूर्वी चंपारण।
पूर्वी।
चलिए, ये तो हो गया आपका एड्रेस, नाम, पता, गांव सब पूछ लिए।
जी सर।
अब आते हैं क्वेश्चन पे, क्योंकि बहुत सारे हमारे व्यूअर्स ये जानना चाहते हैं कि इस साल का पेपर कैसा था और इससे पहले इस साल का पेपर कैसा था, आप कैसा देकर आए हैं पेपर, क्या लगता है होगा?
इंशाअल्लाह हो जाएगा, लेकिन जो मैथ के क्वेश्चन थे, जैसे सेट एक टाइप का होता है, तो सेट डी मेरे मिला था, शायद वो हार्ड था तो ज़रा सा, बाकी सब सही था।
अच्छा, बाकी सब सही था।
हाँ बाकी जी सर।
और जीके आसान था, साइंस?
साइंस भी नॉर्मल था, उतना आसान भी नहीं था।
अच्छा, जीके में जैसे कि अभी मई चल रहा, मई 2023, मतलब कब के लग रहा था कि सवाल पूछे थे? बहुत पुराना पूछा गया था 2022 का या फिर 23 का ही, दोनों मिला के पूछा गया था।
नहीं, मैं दोनों मिला के पूछा गया था। हाँ,
आप इसके लिए क्या सजेस्ट करेंगे हमारे व्यूअर्स को, कैसे तैयारी करें इस एग्ज़ाम के लिए?
तैयारी तो ज़्यादा सेल्फ स्टडी होता है और गाइड भी मिल जाए तो बेहतर है, लेकिन एक सैफुर रहमान का जो गाइड है उससे ज़्यादा अच्छी प्रोग्रेस हो जाती है ज़्यादा।
अच्छा, आप प्रीवियस ईयर के आप क्या सजेस्ट करेंगे कि प्रीवियस ईयर के कितने साल के क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए लड़कों को?
प्रीवियस लगभग 6-8 साल के बीच के।
6-8 साल के। आपने कितने किए थे?
अपने 4 के ही किए थे।
अच्छा, चलिए बहुत सही है। और बाकी ये तो हो ही गया। बाकी एक सवाल और मैं पूछना चाहूँगा आखिरी में, जो जामिया से रिलेटेड होता है, कि आपने 9th के लिए जामिया यूनिवर्सिटी को क्यों चूज़ किया? क्या आपने कोई और भी यूनिवर्सिटी जैसे AMU या फिर और भी नामी यूनिवर्सिटी जैसे नवोदय हो गया, या फिर होता है सैनिक स्कूल होता है, किसी का भरा आपने?
नहीं, एक बार नवोदय का भरा था, लेकिन उसमें कास्ट के हिसाब से मैंने छटा गया और पहली बार जामिया 9th class का मैं दिया हूँ और अच्छा लगा मुझे देखे और गार्जियन का भी सपोर्ट था।
हाँ, अच्छा, AMU भरा था?
यस। नहीं,
क्यों नहीं भरा था?
वो गांव से थोड़ा दूर पड़ता था और यहाँ पे रूम पार्टनर है, इसीलिए यहाँ।
चलिए बहुत सही है, आपने सहूलियत देखा और बढ़िया लगा आपसे बात करके। Thank you.
Thank you sir, thank you.
Mohammad Ayan, हम बरेली से एग्ज़ाम देने के लिए आए थे।
बरेली से। और आप भाई?
My name is Mohammad Monish, Bareilly से आए हैं, सीसगढ़।
बरेली से आए हैं, सही है। पेपर के बारे में बात करते हैं डायरेक्ट हम लोग कि आपका एग्ज़ाम कैसा गया?
बहुत अच्छा गया है।
बहुत अच्छा, सब क्वेश्चन करके आए हैं पूरा?
हाँ। हाँ, यस। हाँ, पूरा पेपर।
और क्या लगता है कि 100 क्वेश्चंस होते हैं, कितना सही होगा उसमें से?
85 प्लस।
85 प्लस कंफर्म है?
हाँ। यस।
कौन सा पोर्शन आपको इजी लगा?
मैथ।
मैथ इजी था।
हाँ।
और टफ कौन लगा?
Tough English.
English tough लगा, सही है। आप बता दीजिए आपका पेपर कैसा गया और कितने सवाल आप करके आए हैं?
मेरा पेपर बहुत अच्छा गया और मैं 100% करके आया हूँ।
पूरे 100 क्वेश्चन करके आए?
जी।
और क्या लगता है कितना सही होगा उसमें?
लगभग 95 प्लस तो करेक्ट होंगे।
95 प्लस।
यस।
बहुत सही है। और कौन सा पोर्शन आपको इजी लगा और कौन सा पोर्शन टफ लगा?
नहीं, मुझे तो वैसे सारे जो सब्जेक्ट थे वो सारे ही ईजी लगे। उसमें जो थे हर सब्जेक्ट में एक से दो क्वेश्चन जो डिफरेंट था वो थोड़ा उस पर डाउट था, बाकी तो पेपर तो इजी था, सारे सब्जेक्ट भी इजी थे।
इजी था। तो इजी आपको लगा, तो इसके बारे में बात करते हैं कि आपने तैयारी कैसे की थी? <coughs> जैसे कि गाइड से पढ़ना होता है, कोचिंग होता है, कई ये लोग यूट्यूब चैनल का सहारा लेते हैं, आपने कैसे की?
हमने कोचिंग थी हमारे यहाँ सीसगढ़ में, ट्यूशन टेक मोहम्मद इमरान, तो वहाँ से हमने की थी।
सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the simplifier पर। आज था Jamia class 9th का एंट्रेंस एग्ज़ाम। तो चलिए बात करते हैं कुछ एस्पिरेंट से थी कैसा पेपर आया था, ईजी था या फिर टफ था। आप अपना नाम बता दीजिए और कहाँ से आए थे पेपर देने के लिए।
मेरा नाम मोहम्मद मुंतज़िर है और मैं ज़िला सुपौल से बिहार से आया हूँ।
कैसा था आज का पेपर? इवेल्युएशन करें तो ईजी था या फिर टफ था?
इजी था सवाल, सिर्फ मैथ में हल्का टफ था।
मैथ्स टफ था। पिछले साल का सवाल आप देखे थे
जी देखे थे,
तो उसके मुकाबले ये पेपर कैसा था?
उसके मुकाबले पेपर ठीक था,
मतलब इजी टफ?
इजी था।
इजी था, पिछले साल के मुकाबले इजी था।
जी।
इसमें बात करें हम अलग अलग पोर्शंस के आते हैं सवाल, तो साइंस का सब सही था?
हाँ, साइंस का सब सही था।
जीके?
जीके भी सही था।
अच्छा, इजी सवाल थे।
जी, इजी सवाल थे।
जीके में क्या था होता है कि बहुत पुराने भी पूछे जाते हैं, 2-3 महीना पहले के, या फिर पास पास के पूछे जाते हैं, मतलब रिसेंट एकदम। तो कौन से पूछे गए थे, बहुत पुराने या फिर रिसेंट वाले?
रिसेंट वाले पूछे गए थे, बहुत पुराने वाले पूछे गए थे।
जैसे कोई सवाल रिसेंट का?
जैसे how many people are present in Rajya Sabha in present time.
अच्छा, राज्यसभा में।
जी।
अच्छा, बाकी और आप बात कर रहे थे मैथ में, तो मतलब किस तरह के सवाल थे जो आपको टफ लगे?
मैथ में सवाल टफ लगे कि जो नहीं पढ़े थे अच्छा से वह टफ लगे थे।
मेरा नाम हफ्शा शरवरी और मैं डिस्ट्रिक्ट बलिया से पेपर देने आई हूँ।
डिस्ट्रिक्ट कौन सा है?
बलिया।
बलिया से। अच्छा, तो बहुत पॉपुलर जिला है यूपी का। आज के पेपर के बारे में बात करें कि पेपर आज जो पूछा गया था 9th का, ये इजी था या फिर टफ था?
टफ भी नहीं था, इजी था।
इजी था।
जी।
पिछले साल का आपने सवाल देखा था, उसके मुकाबले आप क्या कहेंगे, इजी या फिर टफ?
जी। उसके मुकाबले ये इस बार का पेपर थोड़ा इजी था।
इजी था, हाँ, कई लोग बता रहे हैं इजी था। और आप बात करें और भी, जैसे कि आपने तैयारी कैसे की, जो हमारे व्यूवर्स देख रहे हैं वो भी इसी की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप क्या उन्हें सजेस्ट करेंगे वो कैसे पढ़ें, कैसे तैयारी करें, कौन सा किताब यूज़ करें?
शफीकुर रहमान से पढ़ें वो, और प्रीवियस ईयर के कुछ साल पहले के क्वेश्चन सॉल्व करें और सेल्फ study कुछ ज़्यादा करें।
प्रीवियस year सेल्फ स्टडी, कोचिंग सही रहेगा?
जी। कोचिंग भी सही रहता है, लेकिन सेल्फ स्टडी ज़्यादा अच्छा रहता है।
अच्छा, बाकी कौन सा पोर्शन आपको इसमें टफ लगा?
मैथ का एक पोर्शन था एल्जेब्रिक का, वो थोड़ा टफ लगा।
एल्जेब्रिक वाला टफ लगा।
जी।
और सबसे इजी?
सबसे इजी हमको साइंस लगा।
साइंस इजी था।
जी।
My name is Assam Nisar and I am from Sadar Bazar side.
Sadar Bazar, Delhi.
Yeah.
So how is your paper today?
My paper was very nice and the questions were good. What I studied, it came in exam and it was a very nice experience to come first time in Jamia and give the entrance exam.
Okay, it sounds good. And which portion is you thought is tough? Which portion was tough?
I thought a little bit of maths and English. It was slightly tough for me, but not that hard. I have done very nicely that thing, and it was not very tricky questions that we thought sometimes that very tricky questions will come. That didn't happen today. Only some questions that were in the books that I bought for supplementary, like Shafiqur Rahman, I bought questions slightly were same, and I was very good at that. So I practiced that book and my experience was good, exam was good. Let's see how the result will come.
Do you also fill the form of AMU?
Yeah.
When the exam of AMU?
In this year, I gave the AMU exam on 19th February. It was an exam.
19 February.
Yeah, this year only, na?
This is too early
Yeah.
because Jamia entrance exam is going in May and AMU taken in February.
Yeah, my classes were going on that time, but I covered that thing.
How was that exam, AMU?
That was the first experience. I went there so that I can have the experience. I can have the experience for this exam, and I don't want to crack that exam. I wanted to crack this.
Jamia.
Yeah, I preferred Jamia, but for example, practicing, I went there and it was not too good for me for AMU because my classes were going on and I didn't practice too much at that time.
You prefer Jamia? What do you suggest to my viewers how they prepare for this examination? Do they get coaching or do they do self-study?
There is no need of coaching. Like me, I didn't do the coaching. I only bought one book, Shafiqur Rahman. You can also bought that and keep practicing until the book get finished 2 times or 3 times. Then you will be qualifying the Jamia exam. It's not that tough that you think.
And talking about the previous year paper, how much year of previous year paper you solved?
Previous years, around 5 to 6 years.
5 to 6 years you solved that?
Yeah.
And what do you think, was that helpful for you?
Yeah, slightly helpful. Around 20 to 10, 20%, 10% or 20% came in the exam of that. 10, 20%.
Okay, thank you so much for talking to us. Congratulations and all the best.
Thank you. Thank you.